आ, मेरे YouTube channel Astro Naresh पर आपका स्वागत है। मैं हूं नरेश कुमार, नमस्कार। बात हो रही है शनिदेव की, क्योंकि शनिदेव का गोचर हो रहा है तो बहुत सारी वीडियोस शनिदेव के ऊपर आ रही हैं। लेकिन शनिदेव की साढ़े साती शुरू होते ही आपको जीवन के कई क्षेत्रों के बारे में बताना शुरू कर दिया जाता है कि शनिदेव की साढ़े साती चल रही है, इसलिए आपका ये फला काम नहीं हो रहा, आप पढ़ नहीं पा रहे क्योंकि शनिदेव की साढ़े साती चल रही है, आपके संतान नहीं हो रही क्योंकि शनिदेव की साढ़े साती चल रही है, आपका जो है वो इजी गेंस का भाव खराब है, साढ़े साती चल रही है, आपका प्रेम संबंध टूट गया है, साढ़े साती चल रही है। लेकिन क्या शनिदेव इन सारी चीज़ों को इम्पैक्ट करते हैं साढ़े साती के दौरान? यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि शनिदेव आपके पूर्व अर्जित कर्म यानी कि पिछले जन्म के जो आपके कर्म हैं उसको टच भी नहीं कर पाते साढ़े साती के दौर में, क्योंकि शनिदेव कर्म फल जो है वो देते हैं, लेकिन आप इस जन्म में जो काम कर रहे हैं उसी जन्मों का फल का अधिकार शनिदेव के पास है। पिछले जन्म के यानी कि पूर्व अर्जित कर्मों का फल जो है वो नहीं छेड़ सकते। यदि आपने पास्ट में अच्छे कर्म किए हैं तो वहां पर Shani की दृष्टि नहीं जाती है साढ़े साती के फेस में। इस वीडियो के जरिए आपको समझाएंगे, क्योंकि ये जो साढ़े साती है इस बार वो मीन राशि के ऊपर शुरू होनी है, तो मीन राशि से ही ट्राई करते हैं, समझाते हैं आपको कि कैसे शनिदेव आपके पुराने जन्म के कर्मों को नहीं डिस्टर्ब कर पाते किसी भी हाल में। आइए देखते हैं। जैसे शनिदेव 17 जनवरी को कुंभ राशि में आ जाएंगे, यहां से जब गोचर करना शुरू करेंगे तो शनिदेव की तीसरी दृष्टि यहां पर आएगी, 1 2 3, यानी कि इस भाव के सिग्निफिकेंस वो डिस्टर्ब करेंगे। उसके बाद शनिदेव की सातवीं दृष्टि सीधा छठे भाव पे आएगी। इस भाव के सिग्निफिकेंस जो है, यहां से हम देखते हैं कि धन आता है, यह वाणी का भाव है, ये कुटुंब का भाव है, परिवार यहां से देखा जाता है। यहां से हम लिटिगेशन देखते हैं, एलिगेशन देखते हैं, बीमारी देखते हैं, ये रोग ऋण शत्रु का भाव है। उसके बाद शनिदेव की जो दसवीं दृष्टि आती है वो यहाँ पर आती है, यह भाग्यस्थान है। इसीलिए शनिदेव की साढ़े साती को थोड़ा सा खतरनाक माना जाता है, क्योंकि चंद्रमा से एक घर आते ही, एक घर आगे, एक घर पीछे आते ही वो आपके कर्म को डिस्टर्ब कर देते हैं, भाग्य को डिस्टर्ब कर देते हैं, यह भाग्य डिस्टर्ब भाग्यस्थान है। तो यहाँ पर Shani की दृष्टि आएगी पहले फेस में, ये पहले फेस की बात हो रही है। शनिदेव जब यहाँ से गोचर करेंगे तो तीसरी दृष्टि से यहाँ देखेंगे, सप्तम से यहाँ देखेंगे और दशम से यहाँ देखेंगे। लेकिन जब Shani दूसरे फेस में आ जाएंगे तो यहाँ पर आकर शनिदेव खुद बैठ जाएंगे और शनिदेव की जो तीसरी दृष्टि है वो आपके पराक्रम भाव पर जाएगी। ये भाइयों का भाव भी है, यहाँ से आपका पराक्रम देखा जाता है, यहाँ से आपके शोल्डर्स की ताकत देखी जाती है। तो शनिदेव की सातवीं दृष्टि जो दूसरे फेस में आएगी आपके पास, वो यहाँ पर आएगी। ये आपके पार्टनरशिप का हाउस है, ये आपकी शादी का घर है। यहाँ से सारे लाइफ के पार्टनर संबंधी डिजीज जो है, पार्टनर को डिजीज या पार्टनर को ट्रबल या पार्टनर के साथ कॉन्फ्लिक्ट, वो सारा यहीं से आएगा। शनिदेव की दृष्टि यहाँ पर भी आती है। जब दशम स्थान को देखेंगे, दूसरे फेस में जब आएंगे तो दशम स्थान को देखेंगे, ये कर्म का भाव है, यहाँ पर Shani आकर कर्म को डिस्टर्ब कर सकते हैं। तो ये दूसरे फेस में Shani ये काम कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर दो फेस में Shani ने छह हाउसेस को डिस्टर्ब किया है, 1 2 3 4 5 6। जब तीसरे फेस में Shani आएंगे तो शनिदेव खुद यहाँ पर आकर बैठ जाएंगे और यहाँ पर आकर चौथे भाव को डिस्टर्ब करेंगे।
अब देखिए यहाँ पर एक दो तीन, यहाँ पर Shani की दृष्टि पड़ेगी। चौथा भाव आपका सुख स्थान होता है, इसको यहीं से आपको दुनिया लाइफ की सारी एसेट्स मिलती हैं, लाइफ के सारे सुख यहाँ से मिलते हैं, चाहे मकान से संबंधित सुख है, चाहे गाड़ी से संबंधित सुख है, कुछ संतान से संबंधित सुख है, कुछ भी सारे सुख यहाँ से आते हैं। और शनिदेव की जो सातवीं दृष्टि पड़ेगी वो आपके यहाँ पर पड़ेगी अष्टम से। अष्टम भाव आपका सीक्रेसी का भाव है, अष्टम भाव से आपको एसेट्स आते हैं, जो पेरेंट्स की प्रॉपर्टी है वो अष्टम भाव से देखी जाती है। तो ये सिग्निफिकेंस यहाँ पर आकर Shani डिस्टर्ब करते हैं, ये एक्सीडेंट का भी भाव है। तो यहाँ पर आकर जब Shani की दृष्टि पड़ती है तो ये भाव एक्टिवेट हो जाता है। और आगे जब जब Shani जाते हैं तो यहाँ पर Shani की दसवीं दृष्टि आपके ग्यारहवें भाव में पड़ती है। ये ग्यारहवां भाव जो होता है आपका लाइफ में धन का भाव होता है, यानी कि जितना कर्म यहाँ से करते हैं उसका फल यहाँ से आता है। तो ये भाव भी डिस्टर्ब करते हैं। अब देखिए तीन फेसेस में Shani ने तकरीबन सारे घरों को डिस्टर्ब कर दिया। यहां पर Shani आप खुद बैठे थे, यहां पर Shani खुद बैठे थे, ये भाव उन्होंने सारे डिस्टर्ब कर दिए। एक भाव जो डिस्टर्ब नहीं कर पाए शनिदेव साढ़े साती में, वो पंचम भाव है। पंचम भाव आपके पूर्व अर्जित कर्मों का भाव होता है। यहां से आपका लव अफेयर देखा जाता है, निश्चल प्रेम यहीं से देखा जाता है, यहां से इजी गेंस देखे जाते हैं, यहां से स्टेट ऑफ माइंड देखा जाता है, यहां से आपकी बुद्धि का पता लगता है, हायर एजुकेशन यहां से देखी जाती है और संतान भी यहीं से देखी जाती है। तो अगली बार यदि आपको एस्ट्रोलॉजर बताए कि ये वाले चीज, चीजें जो हैं वो शनिदेव की साढ़े साती के कारण डिस्टर्ब हो रही हैं, तो ऐसा नहीं होता है, क्योंकि शनिदेव की दृष्टि इस भाव पर साढ़े साती के दौरान कभी नहीं जाती है। शनिदेव इस भाव को डिस्टर्ब नहीं करते साढ़े साती के दौरान। तो इस चीज के लिए खुद को मेंटली प्रिपेयर करिए कि यहां पर दिक्कत नहीं आ सकती कभी भी। पहले फेस में जहां दिक्कत आएगी वो बता दिया, दूसरे फेस में जहां दिक्कत आएगी वो बता दिया, तीसरे फेस में जहां पर दिक्कत आ सकती है वो बता दिया। दिक्कत भी तब आएगी जब आपकी kundli में दशा प्रतिकूल चल रही होगी, छह आठ बारह की दशा चल रही होगी और शनिदेव ऊपर से आ जाएंगे तो फिर थोड़ा सा दिक्कत कर सकते हैं। लेकिन यदि आपकी दशा ही भाग्यस्थान की चल रही होगी या पंचम की चल रही होगी तो शनिदेव भी वहां पर कुछ ज्यादा नहीं बिगाड़ पाएंगे। मान लीजिए आपकी मीन लगन की ही kundli है और चंद्रमा की दशा चल रही है, चंद्रमा की दशा पंचम की दशा चल रही है, पंचम को ही Shani पीड़ित नहीं कर पाएंगे तो Shani कुछ नहीं कर पाएंगे, वहां पर आपका कुछ नहीं होगा। मीन वै, वैसे तो ये वैसे जल तत्व की राशि है, यहाँ पर Shani का प्रभाव वैसे नहीं रहता साढ़े साती का, लेकिन वैसे भी Shani कुछ नहीं कर पाएंगे, इस पंचम भाव के सिग्निफिकेंस को नहीं बिगाड़ पाएंगे। तो वहम में मत रहिए, एक्चुअल में एस्ट्रोलॉजर को फॉलो करिए, किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर को जो आपकी kundli देखे और आपको सही तरीके से गाइड करे, आपको नेगेटिव ना करे, पॉजिटिव तरीके से देखिए चीजों को। दुनिया में दो, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, एक तरफ नेगेटिव एस्पेक्ट है, दूसरी तरफ पॉजिटिव एस्पेक्ट है। हालांकि ये बात सही है कि बहुत सारे लोग नेगेटिविटी की तरफ ज्यादा जाते हैं, टीवी लगा हो और सामने कोई पॉजिटिव खबर चल रही हो तो आपका ध्यान नहीं जाता, लेकिन जैसे ही खबर आए कि फलां देश ने फलां देश पर हमला कर दिया, फलां एक्सीडेंट हो गया, फलां बम ब्लास्ट हो गया, तो आपका ध्यान सीधा उधर जाएगा, क्योंकि ह्यूमन टेंडेंसी है कि नेगेटिविटी की तरफ हम ज़्यादा जाते हैं। तो नेगेटिविटी को छोड़कर पॉजिटिविटी की तरफ आइए। यहाँ पर बहुत सारी वीडियोस हम ऐसी लेकर आएंगे जो आपको एक्चुअल में पॉजिटिव पॉजिटिविटी की तरफ लेकर जाएंगी। ये कंटेंट आपको कैसा लगा इस पर अपनी मुझे राय ज़रूर दीजिए कमेंट बॉक्स में, और पेज को सब्सक्राइब जरूर करिए और शेयर जरूर करिए ताकि आपको इसी तरह का कंटेंट आगे भी मिलता रहे। नमस्कार।